Hello students, welcome again to learn with dritiman. आज हम बात करने वाले हैं पुरुषों के वस्त्र और पगड़ियों के बारे में। तो इससे पहले हमने देखा था कि स्त्रियों के जो पहने जाने वाले आभूषण हैं तो उनके बारे में हमने बात की थी। तो इसके बाद हम या, इनको याद करने की कोशिश करेंगे। राजस्थान में पहने जाने वाले पुरुषों के द्वारा पगड़ियाँ और पुरुषों के द्वारा पहना जाने वाला वस्त्र। तो बिल्कुल बहुत अच्छे से वीडियो को देखना है, क्योंकि यहाँ पर चीज़ जो है वो आपको कुछ तो पहले से ही आती भी होंगी, आपने सुनी भी होंगी और कुछ जो है उनके बारे में आपको नॉलेज नहीं भी होगी। तो चलिए, जिनके बारे में नॉलेज है बहुत अच्छी बात है और जिनके बारे में नहीं होगी तो उनको आज आप जान लीजिए। स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे पुरुषों के द्वारा पहने जाने वाली पगड़ियाँ। तो बहुत ही विभिन्न तरीके की पगड़ियाँ जो हैं वो पहनी जाती हैं। सबसे पहली है मदील की पगड़ी। अब ये क्या होती है? मदील की पगड़ी जो है वो दशहरा के अवसर पर पहनी जाती है, ठीक है। मोस्टली ये पगड़ी जो है वो दशहरा के अवसर पर ही पहनी जाती है, मदील की पगड़ी। तो याद रखना है आपको, मदील की पगड़ी दशहरे के अवसर पर पहनी जाती है। नेक्स्ट है पीली पगड़ी। अब ये पीली पगड़ी क्या होती है? पीली पगड़ी जो है वो मांगलिक अवसर जो होते हैं, विवाह के अवसर, ठीक है, तो उस वक्त जो है वो पीली पगड़ी पहनने को देखी जाती है, ठीक है। तो जो hello students, welcome again to learn with dritiman. आज हम करने वाले हैं पुरुषों के वस्त्र और पगड़ियां, क्योंकि यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन जो है वो आपके आ सकता है, क्योंकि स्त्रियों के आभूषण के बारे में हमने पिछले वीडियो में बात कर ली थी। अब हम बात करेंगे राजस्थान की प्रसिद्ध पगड़ियां और पुरुषों के वस्त्र। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, जिनमें कुछ पगड़ियों के नाम जो है वो आपने सुने भी होंगे और जिनके नहीं सुने हैं उनको आप आज याद भी करेंगे और नोट भी करेंगे, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली है मदील की पगड़ी। अब ये मदील की पगड़ी जो है वो क्या होती है? ये पगड़ी जो होती है वो केवल दशहरे के अवसर पर ही पहनी जाती है। मदील की पगड़ी दशहरे के अवसर पर पहनी जाती है। नेक्स्ट देखिए पीली पगड़ी। पीली पगड़ी जो है वो कब पहनी जाती है? जो मांगलिक अवसर होते हैं उस वक्त पीली पगड़ी जो है वो पहनी जाती है। तो इस चीज को भी आप याद रखेंगे कि पगड़ी जो है वो भी कई तरीके की होती है, जिसमें हमने पहले देखा मदील की पगड़ी जो दशहरे पर पहनी जा रही है, पीली पगड़ी जो मांगलिक अवसर पर पहनी जा रही है। नेक्स्ट देखिए लहरिया पगड़ी। अब इसे कौन नहीं जानता कि लहरिया जो है वो कब पहना जाता है, क्योंकि स्त्रियां जो हैं वो लहरिया जो है वो श्रावण के मास में पहनती हैं। तो इसी तरीके से जो पुरुष होते हैं वह लहरिया पगड़ी जो है वह कब पहनते हैं? श्रावण मास में, यानी कि सावन के महीने में। तो ये तो आपको याद ही रहेगी।
नेक्स्ट देखिए फूल पत्ती वाली पगड़ी। फूल पत्ती वाली पगड़ी जिसपे छपाई होती है फूल पत्ती की, ऐसी पगड़ी जो है वह होली के अवसर पर पहनी जाती है। तो हमने देखा मदील की पगड़ी दशहरे के अवसर पर पहनी जा रही है। फूल पत्ती वाली पगड़ी जो है वो कब पहनी जा रही है? होली पर पहनी जा रही है। पीली पगड़ी मांगलिक अवसर पर पहनी जा रही है और लहरिया पगड़ी जो है वह सावन के माह में पहनी जा रही है। तो आई होप आपको इस तरीके से याद भी हो रहा होगा। तो वीडियो में ही इनको याद कर लीजिए, छोटा सा ही वीडियो है, ठीक है। नेक्स्ट है मोठड़ा की पगड़ी। अब ये पगड़ी कैसी होती है? ये पगड़ी जो है वो केवल विवाह के अवसर पर पहनी जाती है, ठीक है। मोठड़ा की पगड़ी जो है वो केवल विवाह के अवसर पर पहनी जाती है और पीली पगड़ी जो है वो कोई भी मांगलिक अवसर जो होते हैं उस वक्त पहनी जा रही है, ठीक है। और मोठड़ा की पगड़ी केवल विवाह पर। नेक्स्ट आ रही है केसरिया पगड़ी। तो हिस्ट्री पढ़ी आपने, तो आपने ये तो जाना कि केसरिया जो है जब किया जाता है तो उस वक्त जो पगड़ी पहनी जाती है वो होती है केसरिया पगड़ी, ठीक है। युद्ध के अवसर पर पहनी जाने वाली पगड़ी का क्या नाम है? केसरिया पगड़ी। चलिए अब हमने पगड़ियों की बात की, हमने जिसमें छह तरीके की पगड़ी पढ़ी। चलिए रिवीजन करिए। मदील की पगड़ी कब पहनी जा रही है? दशहरा पर। फूल पत्ती वाली पगड़ी होली पर, केसरिया पगड़ी युद्ध पर, मोठड़ा की पगड़ी विवाह पर, पीली पगड़ी कोई भी मांगलिक अवसर पर, लहरिया पगड़ी सावन में। चलिए अब हम बात करेंगे पुरुषों के वस्त्र, ठीक है। पुरुषों के विभिन्न तरीके के वस्त्र भी होते हैं। पगड़ी हमने देख ली, अब हम वस्त्रों को देखेंगे। चलिए फर्स्ट है अजरक। तो पुरुषों के वस्त्रों में सबसे पहले आता है अजरक। अजरक जो है वो कब पहना जाता है? ये हिंदुओं द्वारा नहीं बल्कि मुसलमानों द्वारा, यानी मुस्लिम लोगों द्वारा जब नमाज पढ़ते हैं तो उस वक्त पहना जाने वाला वस्त्र है। नेक्स्ट देखिए पचवड़े व घूंगी। अब ये क्या होता है? तो देखिए जब सर्दियां पड़ती हैं तो उस वक्त खेतों में काम करते समय जो किसान होते हैं वो अपने शरीर पर क्या करते हैं, एक कंबल बांधते हैं, ठीक है। तो जो कि कार्य करते समय हाथों का बंधन जो है वो ना बन जाए, इस तरीके से ये पहनी जाती है, जिससे सिर पर ओढ़े जाना वाला कंबल या घूंगी भी कहते हैं, ठीक है। तो इसको हम कंबल या घूंगी भी कहते हैं। तो सर्दियों के टाइम पर ही ये पहना जा रहा है, किसानों द्वारा पहना जा रहा है। नेक्स्ट है आत्म सुख। तो नाम से ही पता लग रहा है कि ये आत्मा को सुख देता होगा, यानी कुछ परेशानी आती है तो उस वक्त ये पहना जाता होगा। तो देखिए ये विशेषकर जब बहुत ज्यादा तेज सर्दी पड़ रही होती है तो उस वक्त तेज सर्दी में सर्दी से बचने के लिए जो अंगरखी पहनते हैं व चोगा पहनते हैं, तो उसके ऊपर लोग जो हैं वो इस वस्त्र को धारण करते हैं। तो काफी सॉफ्ट होता है ये, जैसे कि रुई होती है ना, रुईदार, इस तरीके का होता है, ठीक है। तो ज्यादा तेज जब सर्दी पड़ती है तो अंगरखी के ऊपर पहना जाता है। अभी हम बात करेंगे कि अंगरखी क्या होता है, चौगा क्या होता है। तो अंगरखी और चौगा के ऊपर पहना जाने वाला ये वस्त्र होता है। जिस तरीके से आप सर्दियों में मखमली टाइप में स्वेटर पहनते हैं, इसी तरीके से ये राजस्थानी वस्त्रों में आता है। नेक्स्ट है अंगरखी। अंगरखी क्या होता है? ये गाँव में पहना जाता है, ग्रामीण क्षेत्रों में पहना जाता है। इसे बुगतरी भी कहते हैं, इसे बुगतरी भी कहते हैं, अंगरखी को बुगतरी भी कहते हैं। ये सफेद कुर्ता पजामा जो होता है उसी तरीके का होता है और खासकर ये अंगरखी जो है वो ऊपर पहना जाता है, शरीर के ऊपरी भाग में अंगरखी पहना जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है चुगा या चौगा। अभी ये क्या होता है? जो अंगरखी होती है उसके ऊपर पहना जाने वाला वस्त्र चुगा या चौगा कहलाता है। लेकिन देखिए ये चुगा और चौगा जो है ये जो अमीर लोग होते हैं वो ही पहनते हैं, क्योंकि काफी कॉस्टली होता है, महँगा होता है, तो और विशेष जो अवसर होते हैं उस पर ये पहना जाता है। तो हमने देखा अंगरखी के ऊपर दो चीजें पहनी जा रही हैं, आत्मसुख और चुगा और चोगा, जिसमें आत्मसुख जो है वो तो बहुत ज्यादा जब सर्दी होती है तो उसके बचाव के लिए पहना जाता है, और चुगा और चोगा ये क्या होता है, ये हमने देखा कि विशेष अवसर पर जो ज्यादा संपन्न लोग होते हैं वो इसको पहनते हैं अंगरखी के ऊपर। नेक्स्ट है जामा। जामा जो है वो कैसा होता है, जो आपने मूवीज वगैरह में देखा होगा कि जो राजा महाराजा थे उस टाइप के जो कपड़े पहनते थे, जिसमें ऊपर जो है वो चोली के जैसा होता है और नीचे जो है वो घाघरे के जैसा होता है, ठीक है, घेर वाला होता है, ठीक है। तो ज्यादातर शादी या युद्ध के समय आपने देखा होगा जिस तरीके के वस्त्र पहने जाते हैं, ऊपर चोली और नीचे घेर जो घुटनों तक आता है, तो वो कहते हैं उसे जामा, ठीक है। शादी या युद्ध के समय ये पहना जाता है। नेक्स्ट आता है पटका। अब ये पटका जो है वो क्या होता है, ये कमर में बांधा जाता है, इसे कमरबंद भी बोलते हैं। जो जामा और अंगरखी पहनते हैं तो उसके ऊपर जो है वो पटका बांधा जाता है, जिसमें क्या करते हैं कि जो तलवार होती है या कटार होती है वो उसमें घुस मतलब घुसाई जाती है, ठीक है, जिससे कि वो तलवार या कटार जो है वो ना गिरे। तो वो पटका जो है वो भी देखा होगा आपने शादी के अवसर पर जो दूल्हा होता है वो कमर में जो बाँध कर रखते हैं कमरबंद, वो क्या होता है, पटका ही होता है, जिसमें वो अपनी तलवार या कटार जो है वो रखते हैं, ठीक है। तो ये होता है पटका, ठीक है। तो इस तरीके से हमने पुरुषों की पगड़ियाँ देखी, पुरुषों के वस्त्र देखे। तो इससे बाहर जो है वो आपके क्वेश्चन बिल्कुल नहीं आने वाला, ठीक है। और महिलाओं के वस्त्रों में तो ज़्यादातर जो घाघरा, कुर्ती, कांचली ये जो होता है ये महिलाओं के ज़्यादा वस्त्र होते हैं। और ओढ़नियों की बात करें तो ओढ़नियाँ होती हैं जिसमें लहरिया की ओढ़नी होती है, ठीक है, जो कि सावन मास में पहनी जाती है। जैसे पुरुष जो हैं वो लहरिया पगड़ी पहन रहे थे। पोमचा जो होता है वो पहना जाता है, जैसे कि कोई जो स्त्री होती है जिसके अभी जो बच्चा हुआ होता है तो वो क्या पहनते हैं, पोमचा पहनते हैं, ठीक है, और चुनरी, ठीक है। तीन जो ओढ़नियाँ होती हैं वो होती हैं, एक तो मैंने बताई आपको लहरिया, पोमचा और चुनरी, ठीक है। तो इस तरीके से आप इनको याद रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.